Hello everyone, guys, my name is Vinit Kakriya and I am your quant teacher at this wonderful channel MBA Wallah by PW. तो दोस्तों arithmetic का अभी हमने हाल ही में ताज़ा ताज़ा बेसिक फाउंडेशन कवर किया है, जिसमें ratio, proportion, partnership, variation, percentage, profit loss, time speed distance और बहुत से टॉपिक जैसे टाइम वर्क, ठीक है, interest, simple, compound interest, problems on edges, हर चीज़ हमने कवर की है। और अब हम एक नए सेक्शन की शानदार धांसू शुरुआत करने वाले जिसका नाम है number system. सो जुड़ जाओ दोस्तों, जैसे आपको फाउंडेशन चमका है arithmetic का, सेम गारंटी देता हूँ number system भी चमकेगा। सो number system का बेसिक से हम शुरुआत करेंगे और क्या-क्या इसमें देखेंगे सब जान लो आज के लेक्चर में। तो लेक्चर वन में आपका स्वागत है number system में। तो सबसे पहले तो इस पूरे सेक्शन में जैसे कि अभी काफी सारे नाम मैंने लिए वो arithmetic फैमिली के थे जो हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, उसकी पूरी प्लेलिस्ट आपको दिख जाएगी। तो इस वाले number system सेक्शन में हम क्या-क्या कवर करने वाले हैं, जैसे कि पहला लेक्चर जो कि आज है। आज के लेक्चर में गाइस हम बेसिकली फोकस करेंगे कि types of numbers क्या होते हैं, जैसे कि natural number, prime number, composite, rational, irrational, ये सब चीजें। फ्रैक्शन कंसेप्ट जो ऑलमोस्ट रेशियो प्रोपोर्शन में आप देख चुके हो, रेशियो वाले क्वेश्चंस जो होते हैं लगभग वही फ्रैक्शन कंसेप्ट से हम सॉल्व करेंगे, है ना। तो बस यहाँ पे हम फोकस करेंगे कुछ ट्रिक्स जहाँ पे आपको बड़ा फ्रैक्शन छोटा फ्रैक्शन ढूंढना होता है, तो यस वो भी हम देखेंगे। फिर सेकंड सेक्शन में हम कुछ डिविजिबिलिटी रूल्स, जैसे अगर आपको किसी भी नंबर को सेवन से डिवाइड करना है, इलेवन से, नाइन से, थ्री से, तो क्या वो डिविजिबिलिटी रूल है। जैसे फाइव का डिविजिबिलिटी रूल क्या है कि यूनिट डिजिट जीरो या फाइव है तो नंबर फाइव से डिवाइड होता है। ऐसे हर एक का क्या डिविजिबिलिटी रूल है वो हम देखेंगे। फिर कंसेप्ट ऑफ प्लेस वैल्यू और उससे रिलेटेड क्वेश्चन हम करेंगे, ठीक है। तो गाइज उसके बाद मेथड ऑफ फैक्टराइजेशन, जहां पे हम sum and number of factors से रिलेटेड क्वेश्चंस करने वाले हैं। यूनिट डिजिट थ्योरम मस्त शानदार ट्रिक है यूनिट डिजिट थ्योरम में, वो हम देखेंगे। तो गाइज हर टॉपिक में आप कुछ ना कुछ ट्रिक सीखोगे। पहले दो लेक्चर जो कि थोड़े से इंट्रोडक्शन बेस्ड ज्यादा है, बट उसमें भी कुछ तो ट्रिक्स है, उसमें भी कुछ तो क्वेश्चंस आप सीखोगे। फिर यहाँ से तो धांसू ट्रिक शुरू होती है, sum and number of factor, unit digit theorem, trailing zeros concept, remainder theorem, base system, constant base question, इसको भी सॉल्व करने का एक मस्त अप्रोच है। उसके बाद सर्ड्स इंडाइसेस स्कूल से सीखते आ रहे हैं, लेकिन यहाँ पे और अच्छी तरीके से हम चीज़ों को समझेंगे, एंड सिंप्लीफिकेशन। तो ये सारे टॉपिक्स आपके, यानी टोटल दस लेक्चर में ये आपके दस टॉपिक कवर होने वाले हैं, एकदम मस्त ट्रिक्स के साथ, प्रैक्टिस के साथ, पूरा फाउंडेशन क्लियर हो जाएगा, ठीक है गाइस। सो जैसे मैंने कहा आज के लेक्चर में हम क्या देखेंगे, types of numbers, tricks and question based on fraction concept and tricks and question based on special series. Yes guys, तो Special Series भी कुछ होती है, जैसे कि sum of first n natural number, sum of first n even natural numbers, n odd natural numbers, sum of square of n natural number. तो ये Special Series, वैसे तो आप सीरीज टॉपिक स्पेशली देखने वाले हो बाद में, इस पूरे number system सेक्शन के बाद मैं आपको एपी जीपी ये सीरीज टॉपिक पढ़ाऊंगा मॉडर्न मैथ्स की, arithmetic प्रोग्रेशन, ज्योमेट्रिक, बट वहां पे फोकस हमारा उसी पर रहेगा।
तो एपी जीपी हम वहाँ के लिए रखते हैं, हम Special Series यहाँ पे करेंगे गाइस। तो लेट्स स्टार्ट दोस्तों, टाइप्स ऑफ नंबर ये रहे आपके सामने, कई सारे टाइप्स ऑफ नंबर आप देख रहे हो। मेजॉरिटी स्टूडेंट को पता है क्या क्या होते हैं, इसका मतलब क्या होता है। जिनको नहीं पता बस एक दो मिनट सुन लो, फटाफट आगे के कंसेप्ट पे आएँगे हम, ज्यादा टाइम नहीं लेंगे आज के लेक्चर में। तो natural number, natural number आपको पता है सिर्फ पॉजिटिव होते हैं और वो भी राउंड फिगर, यानी कि पॉजिटिव इंटीजर, जिसकी शुरुआत कहाँ से होती है गाइस, जिसकी शुरुआत होती है वन से, जिसकी शुरुआत वन से होती है। सो वन टू थ्री से लेकर इन्फिनिटी, ये सारे क्या होते हैं, natural number. शुरुआत हमेशा वन से होगी, one two three till infinity, no बीच में decimal, no negative number. Whole number, whole number और natural number में सिर्फ एक फर्क है, वो है डिजिट जीरो का। यस गाइस, सारे natural number ये बाय डिफॉल्ट whole number होते हैं, सिर्फ इसमें एक डिजिट एक्स्ट्रा होता है, वो है जीरो। एक नंबर whole number में एक्स्ट्रा है, वो है जीरो। तो अगर जीरो हटा दो तो वो natural number की सीरीज बन जाती है, जीरो डाल दो तो whole number है। या फिर आप ये भी बोल सकते हो all natural numbers, all natural numbers are whole numbers but all whole numbers are not natural numbers, क्योंकि एक जीरो यहाँ पे एक एक्स्ट्रा है। नाउ इंटीजर्स, इंटीजर्स अगर उसने सिर्फ इंटीजर बोला तो दो टाइप होते हैं, पॉजिटिव एंड निगेटिव। तो यार ये निगेटिव इन्फिनिटी से लेकर till the positive infinity, yes infinity कभी काउंट नहीं होती, मतलब आप ये बोल सकते हो कि इसमें माइनस इन्फिनिटी और इन्फिनिटी तक के सारे नंबर आते हैं, लेकिन जो राउंड फिगर है डेसिमल में नहीं, ठीक है। अब तक डेसिमल ना नेचुरल में कंसिडर हुए, ना whole number में, ना इंटीजर में, ठीक है। तो राउंड ब्रैकेट में माइनस इन्फिनिटी और इन्फिनिटी यानी क्या, माइनस इन्फिनिटी से लेकर प्लस इन्फिनिटी के बीच में जितने भी इंटीजर्स राउंड फिगर नंबर्स आते हैं, फिर वो निगेटिव हो, पॉजिटिव हो, जीरो हो, सब काउंट होते हैं, सिर्फ डेसिमल काउंट नहीं होते। और माइनस और प्लस इन्फिनिटी ये तो खैर नंबर में काउंट नहीं होते, है ना। तो इसलिए between minus infinity to plus infinity all the positive और negative round figure numbers, between minus infinity to plus infinity, इसमें डेसिमल भी नहीं है। Now prime number guys, prime number मतलब क्या, वो नंबर जो सिर्फ खुद से और वन से डिवाइड होते हैं। Any number which can be divisible by itself, number itself और वन, ठीक है। तो वो नंबर जो सिर्फ खुद से डिवाइड होते हैं और वन से डिवाइड होते हैं उसको हम प्राइम नंबर बोलते हैं। तो प्राइम नंबर की शुरुआत कहाँ से होती है? मेजोरिटी स्टूडेंट को लगता है वन से, ना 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 ना, वन ये प्राइम नंबर नहीं है दोस्तों। प्राइम नंबर की शुरुआत होती है दो से। Two is the smallest prime number, one is neither composite nor prime, two is the smallest prime number. उसके बाद थ्री, मुझे बताओ, है ना, टू और थ्री को सिर्फ हम वन से या उन्हीं नंबर से डिवाइड कर सकते हैं। फोर हम बोलेंगे नहीं, क्योंकि फोर को हम वन और फोर के अलावा टू से भी डिवाइड कर सकते हैं। उसके बाद फाइव, सेवन, एट बोल सकते हैं नहीं, सिक्स बोल सकते हैं नहीं, नाइन बोल सकते हैं नहीं, इलेवन एंड सो ऑन। तो कोई भी वो नंबर गाइस जो खुद से और वन से डिवाइड होता है वो प्राइम है। और कंपोजिट मतलब क्या, एंटी प्राइम। कंपोजिट मतलब एंटी प्राइम, वो नंबर जो प्राइम नहीं वो सारे कंपोजिट है।
वो नंबर जो प्राइम नहीं है वो सारे कंपोजिट है। एंटी प्राइम मतलब प्राइम के अगेंस्ट, है ना। तो दोस्तों वन तो मैंने क्या कहा आपसे, neither prime nor composite, two prime है, थ्री प्राइम है, तो सबसे छोटा कंपोजिट नंबर कौन है? फोर। सबसे पहला कंपोजिट नंबर कौन है? फोर। यहाँ पर भी वन नहीं है ना, तो वन दोनों में कंसिडर नहीं होता है, neither prime nor composite, special number है। नाउ फिर उसके बाद फाइव तो यहाँ हो गया, सिक्स एट नाइन, यानी यार जिसका वन और खुद के अलावा कम से कम, कम से कम एक फैक्टर एक्स्ट्रा है, वन और खुद के अलावा, वो कंपोजिट है। नाउ को प्राइम नंबर क्या गाइस? को प्राइम नंबर यानी ऐसे दो प्राइम नंबर जिसका, दो ऐसे नंबर, दो प्राइम नंबर नहीं, दो ऐसे नंबर जिनमें कॉमन फैक्टर सिर्फ वन है, जिनका कॉमन फैक्टर सिर्फ वन है। गाइज अगर मैं फोर और नाइन की बात करूं तो क्या ये को प्राइम है? यस, क्योंकि फोर और नाइन का, फोर हालांकि क्या है? कंपोजिट है, नाइन हालांकि क्या है? कंपोजिट, लेकिन इनका कॉमन फैक्टर अगर देखो तो सिर्फ वन है, तो ये को प्राइम है। क्या मैं फोर और सिक्स को बोल सकता हूँ को प्राइम? नेवर, क्योंकि फोर और सिक्स का कॉमन फैक्टर वन के अलावा टू भी तो है, क्योंकि टू भी तो है जो इन दोनों को डिवाइड करता है। क्या मैं सिक्स और नाइन को बोल सकता हूँ? नेवर, क्योंकि सिक्स और नाइन में आप थ्री से भी इन दोनों को डिवाइड कर सकते हो, तो इनका कॉमन फैक्टर टू भी है, इनका कॉमन फैक्टर थ्री भी है, तो वो को प्राइम नहीं। को प्राइम मतलब क्या? ऐसे दो नंबर का पेयर जिनका कॉमन फैक्टर सिर्फ वन है और कोई उनका कॉमन फैक्टर नहीं। जैसे कि आपने देखा फोर और नाइन, फोर और नाइन भले ही कंपोजिट है, फोर के फैक्टर वन है, टू है, फोर है, नाइन के फैक्टर वन है, थ्री है, नाइन है, लेकिन इनमें कॉमन फैक्टर सिर्फ वन है। यहाँ कॉमन फैक्टर कौन है? वन टू, है ना। भले एक फैक्टर इसका फोर भी, एक फैक्टर इसका सिक्स भी है, लेकिन वन टू ये दोनों इसके कॉमन फैक्टर है। यहाँ कॉमन फैक्टर कौन है? वन थ्री। क्लियर? तो गाइस इसलिए वन के अलावा अगर कोई भी एक्स्ट्रा कॉमन फैक्टर आ गया, आई रिपीट, वन के अलावा कोई भी एक्स्ट्रा कॉमन फैक्टर आ गया तो वो को प्राइम नंबर नहीं कहलाएंगे। को प्राइम सिंपली स्ट्रिक्टली कब कहलाएंगे? जब उनका कॉमन फैक्टर सिर्फ वन है और कोई नहीं। जैसे कि nine ten, yes guys, nine और टेन में कॉमन फैक्टर, जैसे नाइन के फैक्टर वन है, थ्री है, नाइन है, टेन के फैक्टर वन टू फाइव टेन ये सब है, लेकिन कॉमन फैक्टर दोनों में सिर्फ वन है ना। बाकी इसका थ्री नाइन उसको डिवाइड नहीं करेगा और टेन का टू फाइव टेन नाइन को डिवाइड नहीं करेगा, तो कॉमन फैक्टर वन है, तो ये को प्राइम पेयर है, ये को प्राइम पेयर है, ये दोनों नहीं, समझे? नाउ इवन नंबर बच्चा भी जानता है, इवन नंबर मतलब हर वो नंबर जो दो से डिविजिबल है। सिंपल अगर शब्दों में डेफिनेशन दूं तो every number which can be divisible by two is even number, ये रहा इवन नंबर। ऑड नंबर इसका अपोजिट, हर वो नंबर जो टू से डिवाइड नहीं होता है वो ऑड नंबर है, तो ये रहा ऑड नंबर की series. Rational irrational, guys rational irrational number, rational number पहले तो समझ लो। रैशनल नंबर यानी वो number which can be written in the form of P by Q, जिसको हम फ्रैक्शन के फॉर्म में लिख सके वो रैशनल नंबर है, पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सके वो रैशनल नंबर है। जैसे कि two by four, two by five, then three by nine, three by fifteen, हर वो नंबर जिसको हम एक पी बाई क्यू फॉर्म में लिख सकते हैं वो रैशनल नंबर है। अगेन वो नंबर भी जिसका रिकरिंग डिजिट है वो भी रैशनल नंबर है। यानी गाइस जिसको एक स्पेसिफिक एंड है, जैसे मुझे बताओ टू बाई फोर मतलब क्या point five, two by five मतलब क्या zero point four, three by nine मतलब क्या वन बाई थ्री यानी zero point three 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 three, three by fifteen मतलब क्या वन बाई फाइव मतलब जीरो पॉइंट टू। यानी हर वो फ्रैक्शन जिसको एक स्पेसिफिक एंड है, मुझे बताओ इसको एक स्पेसिफिक एंड है, यस जीरो पॉइंट फाइव खत्म हो गया, ये जीरो पॉइंट टू फाइव। पहली बात तो ये समझो कि रैशनल नंबर मतलब क्या आ रहा है, यहाँ पे डेसिमल भी कंसिडर हो रहा है, है ना, डेसिमल भी कंसिडर हो रहा है, ठीक है। अब तक के किसी में भी आपने देखा natural, whole, integer, prime, coprime, coprime, composite, even, odd, कहीं पर भी आपको डेसिमल को कंसिडर किया था नहीं, डेसिमल यहाँ पे कंसिडर होगा रैशनल इरेशनल में। लेकिन डेसिमल भी कौन से, जिनको स्पेसिफिक एंड है, मैं बात कर रहा हूँ रैशनल की, जिनको स्पेसिफिक एंड है, है ना, जैसे कि ये पॉइंट फाइव हुआ टू बाई फोर, ये पॉइंट टू फाइव हुआ, थ्री बाई फिफ्टीन ये कितना हुआ, three by fifteen and one by five, zero point two हुआ, है ना। तो ये तो रैशनल होते ही है गाइज, साथ में हर वो डेसिमल जिसको भले ही स्पेसिफिक एंड नहीं है लेकिन उनके डिजिट रिकरिंग है, डिजिट्स आर रिकरिंग। जैसे three by nine, three by nine मतलब ही क्या one point one by three, one by three मतलब क्या zero point three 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 three, recurring है ना, ये भी रैशनल कहलाते हैं। Now two by three, two by three मतलब zero point six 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 six, ये भी रैशनल कहलाते हैं। Two by nine, two by nine मतलब क्या zero point two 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 two, ये भी रैशनल कहलाते हैं। तो गाइज रैशनल नंबर का एक डेफिनेशन तो ये भी है कि हर वो नंबर जो हम पी बाई क्यू फॉर्म में लिख सकते हैं वो रैशनल नंबर है, फर्स्ट डेफिनेशन तो ये भी है। दूसरा, हर वो डेसिमल जिसको एक स्पेसिफिक एंड है वो भी रैशनल है, है ना, जिसको एक स्पेसिफिक एंड है, मतलब मैंने अभी आपसे कहा one by four, one by four मतलब क्या zero point two five, zero point two five, तो ये भी रैशनल है। One by five zero point twenty, ये भी रैशनल है, है ना। देन टू बाई फोर यानी जीरो पॉइंट फाइव, ये भी रैशनल है। लेकिन इनको तो स्पेसिफिक एंड है, यानी इसके आगे आप वो जाएगा ही नहीं। कैलकुलेटर पे वन बाई टू करो जीरो पॉइंट फाइव पे रुक जाएगा, कैलकुलेटर पे वन बाई फाइव करो जीरो पॉइंट टू पे रुक जाएगा, वन बाई फोर करो जीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव पे रुक जाएगा। लेकिन अगर आप वन बाई थ्री करो कैलकुलेटर पे तो आपको मिलेगा zero point three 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 three, जितनी जगह है कैलकुलेटर के स्क्रीन पे उतना थ्री लिखा होगा, तो भी वो रैशनल है। मतलब इनको स्पेसिफिक एंड है वो तो रैशनल है, लेकिन जिसको स्पेसिफिक एंड नहीं भी है बट डिजिट्स आर रिकरिंग वो भी रैशनल है। तो रैशनल के मैंने तीन क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक बताए। Every number which can be written in the form of P by Q वो रैशनल है। Every decimal which have which is having specific end, fix end, वो रैशनल है। And any decimal which is not having specific end but the digits are recurring वो भी रैशनल है। गाइस रिपीट कर रहा हूँ, मेजोरिटी स्टूडेंट को रैशनल इरेशनल में इस लेवल पे भी पंगा होता है स्कूल में ठीक से नहीं पढ़ने की वजह से। तो पहला पी बाई क्यू फॉर्म में लिख दिया, वो रैशनल है। अगर डेसिमल फॉर्म में लिख रहे हो तो जिसको स्पेसिफिक एंड है रैशनल है, और स्पेसिफिक एंड नहीं भी है बट डिजिट्स आर रिकरिंग, जैसे कि मैंने आपसे कहा टू बाय नाइन, तो टू बाय नाइन को हमने कैसे लिख दिया, zero point two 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 two, तो ये भी क्या है, रैशनल है। तो सर फिर इरेशनल क्या? इरेशनल यानी वो डेसिमल गाइज जिनको स्पेसिफिक एंड भी नहीं है एंड डिजिट्स रिकरिंग भी नहीं है। इरेशनल मतलब क्या? वो जिनको स्पेसिफिक एंड भी नहीं है और इरेशनल भी नहीं है, जिसको इरेशनल भी नहीं है। तो गाइस जैसे कि जैसे कि इरेशनल में सबसे फेमस वैल्यू आती है, इरेशनल की सबसे फेमस वैल्यू है पाई। पाई। अब आप बोलोगे सर पाई की तो वैल्यू है, लेकिन पाई की तो वैल्यू हमने सीखी है 3.14। Guys just for the sake of solution हम उसको 3.14 लेते हैं up to two digit decimal तक। अगर आप पाई, पाई मतलब क्या होता है याद करो, ट्वेंटी टू बाई सेवन है ना, अगर आप उसको कैलकुलेटर पे लिखो तो आपको गाइज वो वैल्यू जितनी कैलकुलेटर की स्क्रीन है उतने देर तक चलती रहेगी, है ना। तो ऐसा फ्रैक्शन जिसको स्पेसिफिक एंड नहीं है वो इरेशनल है, और उसका सबसे पहला example pi. And in fact हर वो रूट वैल्यू जिसका पर, जो परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, जैसे two is not the perfect square तो उसको रूट में ले लो, three is not the perfect square उसमें उसको रूट में ले लो, फोर ए परफेक्ट स्क्वायर है तो वो नहीं बोल सकते हम, लेकिन five is not the perfect square उसको रूट में ले लो। और guys root two, root three, root five अपने कैलकुलेटर पे निकालो, उसके भी डिजिट्स क्या आएंगे, एंडलेस, जिसको स्पेसिफिक एंड नहीं है, और डिजिट्स रिकरिंग भी नहीं आएंगे, रैंडम रैंडम। तो ये है सारे irrational number, pi, root two, root three, root five, exponential constant e, ये सारे क्या है, इरेशनल नंबर। ठीक है guys, and last but not the least, इन सबका बादशाह डॉन real number. गाइस ये जितने भी नंबर हमने देखे सारे real number होते हैं। real number ये एंटायर फैमिली है, तो इसके छोटे छोटे बच्चे हैं, ठीक है। तो ये जितने भी देखे, natural also the part of real, whole real, integer real, prime, composite, coprime, even, odd, rational, irrational, ये सारे real number कहलाते हैं guys. All these numbers are real number. तो समझ में आ गई सौ बात की एक बात, नेचुरल यानी वन से लेकर infinity, excluding infinity, whole infinity हम कभी कंसिडर नहीं करते, होल यानी जीरो से लेकर till the infinity, integer from minus in, in between minus infinity to plus infinity, all round figure number, prime which can be divisible by one and the number itself, composite, anti prime यानी प्राइम छोड़कर सारे, तो लेकिन one is neither composite nor prime. तो सबसे छोटा प्राइम नंबर टू, सबसे छोटा कंपोजिट नंबर फोर, को प्राइम यानी ऐसे दो नंबर की पेयर जिसका कॉमन फैक्टर सिर्फ वन है, even divisible by two और not divisible by two, rational fraction form में लिख सकते हैं लेकिन जिसको एक स्पेसिफिक एंड है, या फिर अगर स्पेसिफिक एंड नहीं भी है, one by three, two by three, two by nine, जिसको एक स्पेसिफिक एंड नहीं भी है बट डिजिट्स आर रिकरिंग, है ना। तो हर वो फ्रैक्शन जिसको स्पेसिफिक एंड है डेसिमल फॉर्म में, या फिर अगर स्पेसिफिक एंड नहीं भी है तो डिजिट्स रिकरिंग है, वो रैशनल है। बट इरेशनल क्या? वो फ्रैक्शन जिसको स्पेसिफिक एंड नहीं है, जैसे कि pi twenty two by seven, digits recurring भी नहीं है, root two, pi, root three, root five, e, ये सारे इरेशनल है। और real number मतलब ये सारे नंबर्स। कम ऑन गाइस, तो फटाफट देखते हैं। Now fraction concept. Fraction concept क्या है दोस्तों? फ्रैक्शन कंसेप्ट में आपको सिंपली करना क्या होता है, फ्रैक्शन कंसेप्ट तो मैं सिंपली बता रहा हूँ, रेशो प्रोपोर्शन में आपने इससे रिलेटेड क्वेश्चन देखे हैं तो आई डोंट थिंक कि इसके वर्ड बेस्ड क्वेश्चन करने में आपको प्रॉब्लम आएगा। हाँ, लेकिन यहाँ पे कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जहाँ आपको पाँच छः फ्रैक्शन दिए जाते हैं और पूछा जाता है बताओ इसमें से कौन बड़ा, बताओ इनमें से कौन छोटा, है ना। और वो फिर कैसे करें यार, हर एक को निकालते बैठे नहीं। अब कैलकुलेटर अलाउड होता है एग्जाम में तो खैर निकाल भी ले लेते हो आप, लेकिन जहाँ पर बहुत सी एग्जाम, बहुत से ओमेट ऐसे जहाँ कैलकुलेटर अलाउड नहीं, फिर वहाँ कैसे करें, सबको निकालना तो मतलब मुश्किल हो जाएगा। और कोई ऐसा फ्रैक्शन आपको दिया है सेवन बाई फिफ्टी वन, इसको निकालना भी अपने आप में एक टाइम कंज्यूमिंग टास्क है, तो फिर क्या करेगा इस, है ना। अगर बड़ा या छोटा में कंपेयर करना है, eight by sixty three, nine by fifty two, कौन इसमें से बड़ा कौन इसमें से छोटा, तो इसकी क्या ट्रिक है गाइज, वो जानने की एक सिंपल सी तरकीब है। सबसे पहले तो दो डिजिट में अगर दो फ्रैक्शन में है ना, बात फ्रैक्शन की हो रही है, तो दो फ्रैक्शन में अगर कंपैरिजन है, मान लो two by three and eight by eleven, इन दोनों में कौन बड़ा कौन छोटा, तो सिंपली आपको क्या करना है, इनका न्यूमरेटर डिनोम क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करो बस, सिर्फ cross multiplication two into eleven twenty two first fraction में, और सेकंड का क्या आ रहा है eight into three twenty four. भाई जिसका क्रॉस मल्टीप्लीकेशन के बाद क्रॉस मल्टी यानी इसके न्यूमरेटर को ये डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई करो और इसके सेकंड वाले न्यूमरेटर को इस वाले डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई करो। एन वन को इलेवन से किया, एन टू को थ्री से किया, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन। और जिसका ये क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, जिस न्यूमरेटर का क्रॉस मल्टीप्लीकेशन बढ़ाएगा वो फ्रैक्शन बड़ा होता है, वो फ्रैक्शन क्या होता है गाइस, बड़ा होता है। प्लीज समझ गए आप, एकदम इजी। यहाँ पे चाहे तो अगर आप कैलकुलेटर भी कर लो, टू बाई थ्री क्या आएगा zero point six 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 six, लेकिन एट बाई इलेवन क्या आएगा, एट बाई इलेवन कर लो, जीरो पॉइंट सेवन के ऊपर ही जाएगा, तो जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स से तो बड़ा ही है, zero point seven something something. तो आपको दो नंबर के बीच में अगर मैं छोटी छोटी तरकीबें बता रहा हूँ, ये तो बहुत हलवा वाली है जहाँ पे सिर्फ दो फ्रैक्शन को कंपेयर करना है। जब चार पांच फ्रैक्शन आए तो उसमें भी आपको क्या पैटर्न देखना होता है सब बताऊंगा। तो गाइज सबसे पहले तो अगर आपको इस तरह से दो फ्रैक्शन दिए हैं और आपको देखना है कि कौन सा फ्रैक्शन बड़ा है, तो बस आप पहले तो दोनों के न्यूमरेटर को देख लो, इसका न्यूमरेटर टू है, इसका एट है। अब इसके न्यूमरेटर से दूसरे वाले के डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई करो, ट्वेंटी टू आया। नाउ सेकंड वाले के न्यूमरेटर से अगेन पहले वाले के डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई करो, ट्वेंटी फोर। तो मुझे बताओ किस वाले न्यूमरेटर का क्रॉस मल्टीप्लीकेशन सबसे बड़ा आया? किस वाले न्यूमरेटर का क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, ये ट्वेंटी फोर सबसे बड़ा है ना, किस वाले न्यूमरेटर का था? इस सेकंड वाले का, इसलिए सेकंड फ्रैक्शन बेस्ट है, सेकंड फ्रैक्शन ग्रेटर है, ये लीस्ट है। ठीक है, ऐसे कई सारे कर सकते हो। मान लो फोर अपॉन सेवन है एंड एट बाय थर्टीन है, इनमें से हमें देखना है कौन बड़ा है। सिंपली फर्स्ट वाले का न्यूमरेटर ये है, सेकंड वाले का न्यूमरेटर ये है, सिर्फ क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर लो और जिस न्यूमरेटर का क्रॉस मल्टीप्लीकेशन बढ़ा वो वाला फ्रैक्शन बढ़ा। जैसे ये कितना आया इलेवन, थर्टीन फोर जार फिफ्टी टू, ये कितना आया फिफ्टी सिक्स। गाइज मुझे बताओ ये वाले न्यूमरेटर का क्रॉस मल्टीप्लीकेशन आया फिफ्टी टू, इस वाले न्यूमरेटर का क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कितना आया फिफ्टी सिक्स, किसका बड़ा आया? इस सेकंड वाले न्यूमरेटर का क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, और इसीलिए सेकंड फ्रैक्शन इज ग्रेटर। आप चाहे तो कैलकुलेटर पे क्रॉस चेक कर सकते हो। डन गाइस, कोई भी डाउट किसी को बिंदास कमेंट में पूछ सकते हो। तो ये तो दो की बात हुई, तो सिंपली इनके क्रॉस मल्टीप्लाई कर देना इनके न्यूमरेटर को दूसरे वाले के डिनोमिनेटर से, और जिस भी न्यूमरेटर का क्रॉस मल्टीप्लीकेशन बढ़ा वो फ्रैक्शन बढ़ा। नाउ अगर ज़्यादा फ्रैक्शन है, for example one by three, two by nine, five by twenty seven, three by eighteen, ठीक है, ऐसे चार फ्रैक्शन है। तो अब एक तरीका तो ये भी है जो सबसे आसान और जनरलाइज है। जनरलाइज इसलिए बोल रहा हूँ कितने भी टाइप के क्वेश्चन आ जाए सब में एप्लीकेबल है। जनरलाइज हम उसी को बोलते हैं जो एवरीवेयर एप्लीकेबल है ना। कोई कोई ट्रिक्स होती है जो एक स्पेसिफिक टाइप के क्वेश्चन में काम आती है, लेकिन ये जनरलाइज इसलिए क्योंकि एवरीवेयर एप्लीकेबल। तो गाइज ऐसे केस में आपको क्या करना है, आपको बस डिनोमिनेटर देखना है और किसी भी तरह, किसी भी तरह यानी of course by using multiplication division जो भी रूल्स है, आपको डिनोमिनेटर को सेम करना है। क्योंकि एक बार आप सारे फ्रैक्शन के डिनोमिनेटर सेम कर दो तो बस न्यूमरेटर को कंपेयर करना, जो भी न्यूमरेटर बड़ा वो सबसे बड़ा फ्रैक्शन। अगर क्वेश्चन पूछ रहा है इनमें से सबसे ग्रेटर फ्रैक्शन कौन, तो सबको निकालने की जरूरत नहीं है। आप देखो डिनोमिनेटर three nine twenty seven eighteen, इनका कॉमन मल्टीपल कौन है, इनका कॉमन मल्टीपल है फिफ्टी फोर। ऐसा वैल्यू जो इन सबसे डिवाइड होता है। ऑफकोर्स थ्री नाइन और ट्वेंटी सेवन का तो खुद ट्वेंटी सेवन था, लेकिन जैसे एटीन आ गया, eighteen definitely twenty seven is not divisible by eighteen, तो इन तीनों का तो ट्वेंटी सेवन था। अब इन दोनों में देख लो कौन है, फिफ्टी फोर, थर्टी सिक्स इससे डिवाइड होगा, इससे नहीं, ट्वेंटी सेवन ये इन तीनों से होगा, एटीन से नहीं, बट फिफ्टी फोर ऐसा है जो इसके भी टेबल में आता है, इसके भी टेबल में आता है और डेफिनेटली फिर इनसे भी डिवाइड होगा। तो फिफ्टी फोर डिनोमिनेटर लेकर आओ। अब यहाँ फिफ्टी फोर लाना है, यहाँ थ्री है, डिनोमिनेटर में लाना है हमें फिफ्टी फोर, बट डिनोमिनेटर में लाने के लिए आपको डेफिनेटली जो भी ऑपरेशन करोगे वो उस फ्रैक्शन के न्यूमरेटर के लिए भी करना होगा, डिनोमिनेटर के लिए भी। तो यहाँ थ्री है, अगर मुझे यहाँ फिफ्टी फोर लाना है तो इस पूरे फ्रैक्शन को एटीन एटीन से मल्टीप्लाई कर दो। यहाँ नाइन है, अगर फिफ्टी फोर लाना है तो सिक्स सिक्स से मल्टीप्लाई कर दो।
नीचे 54 लाना है उसके चक्कर में ऊपर भी चेंज हो रहा है। यहाँ पे टू टू से मल्टीप्लाई कर दो एंड गाइज यहाँ पे थ्री थ्री से मल्टीप्लाई कर दो। और आप मुझे बता दो कि अब डिनोमिनेटर क्या हो गया, अब इररिलेवेंट फैक्टर हो गया। जो भी चीज़ आपका देगा डिसीजन वो आपका न्यूमरेटर देख के देगा। तो इन चारों के न्यूमरेटर में सबसे बड़ा न्यूमरेटर किसका है, फर्स्ट फ्रैक्शन का। तो गाइस कैलकुलेटर निकालो, चेक कर लेना, फर्स्ट फ्रैक्शन सबसे बड़ा है, फर्स्ट फ्रैक्शन सबसे बड़ा। तो ये तो भाई जनरलाइज है, वापस बोल रहा हूँ, हर जगह एप्लीकेबल होगी, बट इसमें थोड़ा सा कैलकुलेशन बढ़ जाता है, कैलकुलेशन बढ़ जाता है। तो गाइज अब ऐसी भी कुछ ट्रिक है, लेकिन मैंने कहा कि ये ट्रिक अप्लाई होगी स्पेसिफिक उन्हीं टाइप के क्वेश्चंस पे जहां पर आपको वो पैटर्न बनता दिख रहा है। कौन सा पैटर्न, ध्यान देना, कौन सा पैटर्न। अगर मान लो किसी क्वेश्चन में इस तरह से two by five, four by eight, six by eleven, eight by fourteen, ten by seventeen, देखो ये पांच फ्रैक्शन दिया और आपको बोला है बताओ कौन सा फ्रैक्शन सबसे बड़ा है। अब अगर आपने थोड़ा सा ऊपरा ऊपरी देख रहे होंगे तो आपको लग रहा होगा कि यार सर ये तो सब रैंडम दिख रहे हैं, तो एक बार काम करते सबका डिनोमिनेटर सेम करते। लेकिन यहाँ पे देखो डिनोमिनेटर सेम करना यानी कॉमन मल्टीपल निकालना भी अपने आप में एक टाइम कंज्यूमिंग टास्क है। पिछला एग्जाम्पल जो मैंने लिया था वो एक कम से कम एक दूसरे के मल्टीपल वाले एलिमेंट ज़्यादा थे, यह सारे अलग अलग है। तो गाइस ऐसी केस में कॉमन मल्टीपल वाले रूल से जाओगे टाइम जाएगा, आंसर तो आ ही जाएगा क्योंकि वो तो सबसे जनरलाइज है। बट आप एक पैटर्न बनते अगर देख रहे होगे और उस पैटर्न को अगर आपने क्रैक कर लिया होगा तो फिर आपके लिए काम करेगी ट्रिक। तो पहले पैटर्न बताता हूँ क्या है और फिर ऐसे पैटर्न के लिए क्या ट्रिक होगी वो मैं बताऊंगा। तो गाइज सुनना, यहाँ पे अगर आप ठीक से देखो तो ये सारे फ्रैक्शन के न्यूमरेटर एक सेम डिफरेंस से बढ़ रहे हैं। सारे फ्रैक्शन के न्यूमरेटर एक सेम डिफरेंस से बढ़ रहे हैं गाइस। कितने से बढ़ रहे हैं? दो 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 से। और सिर्फ न्यूमरेटर ही नहीं, डिनोमिनेटर भी देखो, डिनोमिनेटर भी देखो एक सेम डिफरेंस से बढ़ रहे हैं, तीन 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 तीन। और गाइस जब भी आप ऐसे फ्रैक्शन का कंपैरिजन कर रहे हो जिसके सारे न्यूमरेटर एक सेम डिफरेंस से बढ़ रहे हो, सारे डिनोमिनेटर एक सेम डिफरेंस से बढ़ रहे हो, तो बस आपको देखना है कि न्यूमरेटर जिस डिफरेंस से बढ़ रहा है और डिनोमिनेटर जिस डिफरेंस से बढ़ रहा है ये एक दूसरे से बड़े हैं या इक्वल है या लेस है। मतलब न्यूमरेटर, ये डिफरेंस मैं बात कर रहा हूं न्यूमरेटर की वैल्यूज और डिनोमिनेटर की वैल्यूज का नहीं, न्यूमरेटर जिस डिफरेंस से बढ़ रहा है वो डिफरेंस और डिनोमिनेटर भी देखो एक फिक्स डिफरेंस से बढ़ रहा है तीन तीन से, वो डिफरेंस, तो उनमें न्यूमरेटर का डिफरेंस बढ़ा है डिनोमिनेटर से, या न्यूमरेटर का डिफरेंस और डिनोमिनेटर का डिफरेंस इक्वल है, या डिनोमिनेटर का डिफरेंस बड़ा है न्यूमरेटर से। ये तीन चीजें करना है गाइज। अगर इन दोनों में से कोई भी कंडीशन हो रही हो, इन दोनों में से कोई भी कंडीशन हो रही हो, यानी अगर न्यूमरेटर का डिफरेंस बड़ा या इक्वल है देन डिनोमिनेटर, आई रिपीट, अगर न्यूमरेटर का डिफरेंस बड़ा या इक्वल है देन डिनोमिनेटर, तो फिर हमेशा बड़ा फ्रैक्शन आपका लास्ट वाला होता है, लास्ट वाला। लेकिन कब? जब इन दोनों में से कोई भी एक कंडीशन हो रही हो। लेकिन मुझे बताओ क्या फर्स्ट कंडीशन यहाँ सेटिस्फाई हो रही है? नहीं, two can never be greater than three, तो टू तो छोटा है। क्या इक्वल होते कभी टू और थ्री? नेवर। तो फिर यहाँ कौन सी कंडीशन सेटिस्फाई होते हुए दिख रही है आपको? थर्ड। मैंने कहा कि अगर ऐसा कंडीशन हो रहा हो तो लास्ट फ्रैक्शन सबसे बड़ा होता है और फर्स्ट फ्रैक्शन सबसे छोटा होता है। लास्ट वाला सबसे बड़ा, फर्स्ट वाला सबसे छोटा। अगर इन दोनों में से, यानी न्यूमरेटर का difference is greater than denominator का, मान लो ये न्यूमरेटर के डिफरेंस को मैं ए बोल देता हूँ, ये ए ए ए ए, और डिनोमिनेटर के डिफरेंस को बी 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 बोल देता हूँ, तो अगर a is greater than B और a is equal to B, a क्या होगा? अगर न्यूमरेटर का डिफरेंस ए, मतलब अब मैं जब भी ए बोलूंगा न्यूमरेटर का डिफरेंस आप दिमाग में लाना, तो जब ए बी से बड़ा है या इक्वल है तो आप हमेशा बोलोगे जो सबसे लास्ट वाला फ्रैक्शन है इस सीरीज का बढ़ रहा है, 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 इस बढ़ते बढ़ते जो सबसे लास्ट फ्रैक्शन है वो सबसे क्या होता है? Is greatest, is greatest. And सबसे जो फर्स्ट फ्रैक्शन है यानी जो सबसे स्टार्टिंग वाला इस सीरीज का वो क्या है? लोवेस्ट। लेकिन ऐसी केस में आपको पूरा सीरीज प्रॉपर एक असेंडिंग फॉर्म में कन्वर्ट करना है, सबसे असेंडिंग फॉर्म में दो चार छः, बीच में ही आठ ले लिया फिर छः लिया, वैसा मत करना। अगर उसने वैसा दिया भी तो आप उसको सही ढंग से अरेंज कर लेना। फिर जो लास्ट है सबसे बड़ा, फर्स्ट सबसे छोटा, लेकिन ये कब? जब न्यूमरेटर का डिफरेंस इज ग्रेटर देन और इक्वल टू दोनों केस में डिनोमिनेटर। बट यहाँ पे तो कुछ और ही हो रहा है, यहाँ पे हो रहा है न्यूमरेटर का difference is less than denominator. अगर ऐसा हो रहा है गाइस, अगर ऐसा हो रहा है तो फिर यहाँ पे दो केसेस बनती है। अगर ऐसा हो रहा है तो आप बस अंधाधुन नहीं बता सकते कौन बड़ा कौन छोटा। ऐसा अगर हो रहा है तो दो केस बनती है। केस वन, आपको देखना होगा कि जो भी डिफरेंस का रेशियो है यानी ए बाई बी का रेशियो, ए बाई बी का रेशियो वो फर्स्ट फ्रैक्शन से बड़ा है या छोटा है। फर्स्ट फ्रैक्शन है इस सीरीज का फर्स्ट फ्रैक्शन, यानी इसकी बात कर रहा हूं मैं, इसकी, ठीक है। तो ए बाई बी का रेशियो ये फर्स्ट फ्रैक्शन से बड़ा भी हो सकता है और case two A by B का डिफरेंस ये फर्स्ट फ्रैक्शन से छोटा भी हो सकता है, फर्स्ट फ्रैक्शन से छोटा भी हो सकता है। तो अगर ए बाई बी का डिफरेंस ये फर्स्ट फ्रैक्शन से बड़ा है, I repeat A by B, यहाँ पे हमारा ए कौन है, अगर मैं इसी एग्जांपल की बात करूँ तो ए है टू और बी क्या है थ्री। अगर ये फर्स्ट फ्रैक्शन से बड़ा है, क्या ये फर्स्ट फ्रैक्शन से बड़ा है guys? Yes. Two by five कितना होता है? जीरो पॉइंट फोर, लेकिन टू बाई थ्री कितना होता है? Zero point six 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 six.
तो गाइज अगर ए बाई बी जो कि इस एग्जांपल में हो रहा है का डिफरेंस अगर फर्स्ट फ्रैक्शन से बड़ा है तो फिर से आप क्या बोलोगे, last fraction is the greatest. यहाँ पे आप क्या बोलोगे, लार्ज फ्रैक्शन ये सबसे बड़ा is greatest and first fraction सबसे छोटा। हैंड राइटिंग मत देखो, बस मेरी बात तो ये सुनो, लार्ज फ्रैक्शन इज ग्रेटेस्ट, ठीक है। अगर कब, जब ए बाई बी का डिफरेंस ये ग्रेटर देन फर्स्ट फ्रैक्शन है, लेकिन ये नौबत कब आएगी, जब हमारा numerator is less than denominator है, क्योंकि अगर न्यूमरेटर ग्रेटर या इक्वल होगा तो आंखें बंद करके लास्ट बड़ा फर्स्ट छोटा, लेकिन अगर न्यूमरेटर का डिफरेंस लेस देन डिनोमिनेटर है तो दो केस बनती है। केस वन जो कि इस एग्जांपल में हो रही है, ए बाई बी यानी कि जो ऊपर का डिफरेंस और नीचे का डिफरेंस है ये फर्स्ट फ्रैक्शन से बड़ा, ये रेशो फर्स्ट फ्रैक्शन से बड़ा, तो आप बोल दोगे लास्ट सबसे बड़ा फर्स्ट सबसे छोटा। लेकिन अगर उल्टा हो रहा है, ए बाई बी ये फर्स्ट फ्रैक्शन से छोटा अगर होता, छोटा अगर होता तो फिर आप उल्टा बोलते, फिर आप बोलते first fraction is greatest, first fraction is greatest and last fraction is lowest, is lowest. चमका गाइस, बहुत आसान, बहुत ही आसान, ठीक है। तो दोस्तों आपको ये बात समझनी ज़रूरी थी और आई होप आप समझ गए होंगे, बाकी तो और कुछ है नहीं इसमें। तो अब देखो मैं एक, एक दो एग्जांपल ले रहा हूँ, तो एक बार पहले तो ये पूरा समराइज कर देता हूँ कि अगर जब भी एक तो आपने देखा दो फ्रैक्शन में सिर्फ क्या कर दो, न्यूमरेटर का डिफरेंस, अ, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन ले लो दूसरे फ्रैक्शन के डिनोमिनेटर से, और जिस भी न्यूमरेटर का क्रॉस मल्टीप्लिकेशन बढ़ा वो सबसे बड़ा। एक फिर जनरलाइज टेक्निक थोड़ी सी कैलकुलेटिव है बट जनरलाइज है, हर जगह एप्लीकेबल होगी, मतलब आप ऐसे क्वेश्चन में भी अप्लाई कर सकते हो, अगर ये चीज़ एग्जाम में भूल भी गए तो ये चीज़ अप्लाई कर सकते हो, डिनोमिनेटर को सेम करने वाली तरकीब, ठीक है। कभी-कभी न्यूमरेटर को सेम करने वाले से भी होता है, है ना, लेकिन वो जनरलाइज है, टाइम कंज्यूमिंग है। बट जब ऐसा कुछ पैटर्न बने जहाँ न्यूमरेटर डिनोमिनेटर सेम डिफरेंस से बढ़ रहे हो, हो रहे हो, जो भी हो, ठीक है, तो प्लीज आपको सिंपली क्या करना है, पहले तो सीरीज को असेंडिंग फॉर्म में कर देना है। असेंडिंग मतलब डिफरेंस के, हाँ, डिफरेंस वाइज ऊपर के डिफरेंस दो चार छः आठ, नीचे का डिफरेंस, और फिर देखना है कि ऊपर जो डिफरेंस बढ़ रहा है और नीचे जो डिफरेंस बढ़ रहा है इनमें बड़ा कौन छोटा कौन। अगर ऊपर वाला डिफरेंस इज ग्रेटर और इक्वल तो लास्ट सबसे बड़ा, फर्स्ट सबसे छोटा। लेकिन अगर ऊपर वाला डिफरेंस छोटा देन नीचे वाला डिनोमिनेटर का डिफरेंस, तो फिर दो केस, वो डिफरेंस का जो रेशो बना ए बाई बी, अगर ए बाई बी का ratio greater than first fraction तो आप बोल दोगे लास्ट बड़ा फर्स्ट छोटा। लेकिन ए बाई बी का डिफरेंस, सॉरी ए बाई बी का ratio less than first fraction, A by B का ratio less than first fraction, तो आप उल्टा बोलोगे first fraction is greatest, last fraction is lowest.
फिर से एक बार पॉज करके पूरा पीछे लेके देख लेना, अगर थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा है तो बहुत ईजी, और आगे हम न्यूमेरिकल देखेंगे तो आपको समझ जाएगा गाइस। एक डिफ और ले लेता हूँ एक, अगर मान लो ऐसा होता तो three five seven, three by seven, five by eight, seven by nine, nine by ten. अब मुझे बताओ यहाँ पे क्या हो रहा है, फिक्स डिफरेंस से बढ़ रहा है? यस, देखो एग्जाम्पल समझो, न्यूमरेटर बढ़ रहा है दो दो से, डिनोमिनेटर भी फिक्स डिफरेंस से बढ़ रहा है एक एक से, है ना। तो अब मुझे बताओ न्यूमरेटर का डिफरेंस क्या है टू, डिनोमिनेटर का डिफरेंस क्या है वन, कौन बड़ा? न्यूमरेटर का डिफरेंस बड़ा है। और अभी मैंने बताया कि अगर न्यूमरेटर का डिफरेंस बड़ा होता है तो आंखें बंद करके क्या बोल देना है, लास्ट फ्रैक्शन को सबसे बड़ा, फर्स्ट को सबसे छोटा। तो उसने अगर बड़ा बोला होगा तो आप क्या बोल दोगे, ये सबसे बड़ा, छोटा बोला होगा तो आप बोल दोगे ये सबसे छोटा। चमका, देख लो देख लो देख लो देख लो। अगेन एक और example, three by seven, five by eleven, seven by fifteen, nine by nineteen, eleven by twenty three. Come on guys, ऊपर कितने से डिफरेंस बढ़ रहा है, दो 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 से, नीचे चार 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 से, ठीक है। तो ऊपर दो से बढ़ रहा है, नीचे चार से बढ़ रहा है, तो डेफिनेटली ऊपर का डिफरेंस क्या है, छोटा देन नीचे, है ना। तो डेफिनेटली यहाँ पे दो केसेस बनेगी, जब भी न्यूमरेटर का डिफरेंस छोटा देन डिनोमिनेटर तो दो केसेस बनेगी। आपको चेक करना होगा कि हमारा जो ये डिफरेंस वाला रेशियो, ये ए और ये बी, यानी कि टू बाय फोर, है ना, ये फर्स्ट फ्रैक्शन से बड़ा है या छोटा। तो अब आप बता दो यार, अगेन इन दोनों का कंपैरिजन तो आप डायरेक्ट भी कर सकते हो। मैंने कहा ना कैसे, ये फोर्टीन आ रहा है, ये ट्वेल्व आ रहा है, मतलब ये बड़ा है, करके देख लो, क्योंकि ये क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कितना आ रहा है फोर्टीन, तो इस न्यूमरेटर का क्रॉस मल्टीप्लीकेशन फोर्टीन आ रहा है और इस न्यूमरेटर का क्रॉस मल्टीप्लीकेशन ट्वेल्व आ रहा है, तो इसका क्रॉस मल्टीप्लीकेशन बड़ा है, तो ये फ्रैक्शन बड़ा है। तो अगर मैंने अभी आपसे कहा कि फर्स्ट फ्रैक्शन से अगर ये रेशो बड़ा है, ए बाई बी का रेशो फर्स्ट फ्रैक्शन से बड़ा है, तो आप बोलोगे again last is greatest and first is lowest. Last वाला ग्रेटेस्ट है, फर्स्ट वाला लोएस्ट है। अगर उल्टा होता ए बाई बी से छोटा आता फर्स्ट फ्रैक्शन, तो फिर आप उल्टा बोलते फर्स्ट बड़ा एंड लास्ट छोटा। Come on guys, now special series, मैंने कहा सीरीज का तो एक पूरा topic AP, GP, arithmetic, geometric ये हम देखने वाले हैं मॉडर्न मैथ्स में, लेकिन यहाँ पे Special Series में हम बस इन्हीं सीरीज की बात कर रहे हैं जो बहुत फेमस है। सबसे first, sum of first n natural numbers, n natural numbers, मतलब अगर आपको बोल दिया वन टू थ्री फोर, इसका मेरे को सम निकालो एटी तक, तो इसका सिंपल फॉर्मूला है गाइस। देखो फॉर्मूला क्या है, n into n plus one upon two, बस n into n plus one upon two. तो ये आपको देखना है कहाँ तक निकालना है, एटी तक, यानी एटी इज व्हाट एन, यहाँ पे एन कितना हुआ एटी, तो बस यहाँ वैल्यू रख देना eighty into eighty plus one eighty one upon two, तो ये फोर्टी हुआ, फोर्टी इंटू एटी वन जो भी आपका आंसर आ गया।
फिनिश। तो जब भी एन natural number, लेकिन ये सारे फॉर्मूला, सिर्फ ये नहीं, इनफैक्ट जितने फॉर्मूलाज मैं लिखने वाला हूँ ये सारे फॉर्मूला कब काम आएंगे आपको, जब सीरीज स्टार्टिंग से एंड तक है। अगर ब्रेक सीरीज है, मतलब अगर उसको वन टू एटी नहीं निकालना है, उसको ट्वेल्व टू एटी निकालना है, तो फिर ये डायरेक्ट काम नहीं आएगा, आएगा लेकिन टुकड़ों में। मतलब पहले तो आपको वन टू एटी निकालना ही होगा। वन टू एटी का समेशन कितना आया, थ्री टू फोर जीरो, लेकिन क्वेश्चन ने आपको सिर्फ ट्वेल्व टू एटी बोला है, तो ट्वेल्व टू एटी आप कैसे निकालोगे? अब पहले आपको जो नहीं चाहिए यानी one to eleven, one to eleven का सम भी माइनस करना होगा, तो वन टू इलेवन में एन कितना हुआ इलेवन, तो फॉर्मूला क्या एन, एन प्लस वन यानी eleven plus one twelve upon two, तो गाइज ये हुआ सिक्सटी सिक्स। तो ये जो समेशन है ना सिक्सटी सिक्स, ये इसमें से हटा देना होगा, ये इसमें से हटा देना होगा। तो अब आपको आंसर मिल जाएगा गाइज three one seven four, three one seven four. मतलब वन से लेकर एटी तक समेशन बोला था तो ये फॉर्मूला डायरेक्ट काम आया थ्री टू फोर जीरो, लेकिन ट्वेल्व से लेकर एटी बोला है तो ये फॉर्मूला डायरेक्ट काम नहीं आएगा। पहले तो वन टू एटी ही निकलेगा, यानी जो भी निकलेगा स्टार्टिंग से निकलेगा। बीच में से अगर आपको चाहिए ट्वेल्व टू एटी तो फिर आप वो कैसे निकालोगे, पहले तो स्टार्टिंग से यानी वन टू एटी निकाल लो जो कि थ्री टू फोर जीरो आया, फिर जो नहीं चाहिए यानी वन टू इलेवन इसमें से नहीं चाहिए था वो अलग से निकाल लिया हमने, सिक्सटी सिक्स आया माइनस कर दिया। तो ये हुआ first formula sum of n natural number. Second formula sum of n even natural numbers, sum of first n even natural number. यहाँ पे फर्स्ट ही, हाँ मतलब हर जगह फर्स्ट फर्स्ट फर्स्ट, हर जगह वो फर्स्ट वाला कंसेप्ट आएगा ही, मतलब यहाँ पे बोलने की जरूरत नहीं होनी चाहिए। Sum of first n even natural number, यानी शुरुआत कहाँ से होगी, स्टार्टिंग से ही, दो चार छः ये आपको चाहिए। तो इसका फॉर्मूला क्या है, n into n plus one, खत्म, यानी सिर्फ अपॉन टू हट जाएगा। अगर पूरे वन टू लेकर सब वन टू थ्री सारे natural number का बोला है जिसमें इवन और सब, तो फिर n into n plus one upon two. लेकिन अगर आपको सिर्फ इवन natural number बोला है तो n into n plus one, वो भी शुरुआत कहाँ से होगी उसकी, टू से, है ना। अगर आपको सर टू से नहीं लेना है मेरे को तो ट्वेल्व से लेना है, तो आपको निकालना तो पहले टू से लेकर एन तक होगा, फिर उसमें टू से लेकर टेन माइनस कर देना, दो से लेकर दस तक के जो भी इवन समेशन आती है इवन नंबर की वो माइनस कर देना अगर ट्वेल्व से चाहिए तो। तो वो हम क्वेश्चन में देखेंगे गाइस। नाउ सम ऑफ, देखो थोड़ा सा आपको थ्योरेटिकल ज़्यादा लगेगा आज का सेशन, आज का सेशन थोड़ा थ्योरेटिकल ज़्यादा लगेगा क्योंकि ये शुरुआत है और number system की दुनिया बहुत बड़ी है कंसेप्ट समझाने के लिए, ये टर्मिनोलॉजी बताने के लिए, तो ये बताना ही पड़ेगा, इसलिए थ्योरेटिकल ज़्यादा लगेगा। बट ये डोंट वरी, जब तक ये टर्मिनोलॉजी थ्योरेटिकल चीज़ें नहीं पता चलेगी आगे मज़ा नहीं आएगा, इसलिए ये समझना भी ज़रूरी है, ठीक है। तो sum of first n odd natural number, इवन हो गया तो ऑड को भी गुस्सा है, तो ऑड का तो सिंपल होता है एन स्क्वायर, इवन का होता है n into n plus one. Now fourth, sum of squares of, sum of square of n natural number. Again natural number है, एन नेचुरल, लेकिन इस बार सिर्फ नेचुरल यानी वन टू थ्री फोर नहीं, उनका स्क्वायर बोला, यानी one square plus two square plus three square plus four square and so on. ये भी क्या है, sum of square of first, हाँ? मतलब यहाँ पे फर्स्ट वर्ड कंपलसरी है, शुरुआत हमेशा वन से ही होनी चाहिए। अगर बात हो रही है इवन की तो टू से ही, बात हो रही है ऑड की तो वन से ही, वन थ्री फाइव इनका सम। तो sum of square of first n natural number यानी one square two square three square four square and so on. तो गाइस इसका फॉर्मूला होता है n into n plus one into two n plus one upon six, upon six, ये बन गया इसका फॉर्मूला। मान लो अगर मुझे ये लेना है समेशन टिल, अ, फिफ्टीन स्क्वायर तक, तो हमारा एन कितना बन गया, एन बन गया फिफ्टीन। बस यह वैल्यू रख देना, fifteen, fifteen plus one sixteen, two into n यानी two into fifteen thirty, thirty plus one भी है यानी थर्टी वन बनाए पूरा ब्रैकेट अपॉन सिक्स। तो बस देख लो, अ, three five jar, uh, sorry three to jar and three five jar, two eight jar, तो ये कितना हुआ five into eight forty into thirty one, है ना। सिक्स है फिफ्टीन है, पहले थ्री से डिवाइड किया, यहाँ टू आया, यहाँ फाइव आया, फिर ये टू ने इस सिक्सटीन को उड़ा दिया तो आठ पाँच चालीस इंटू थर्टी वन। तो गाइज ये कितना हुआ one two four zero, one two four zero, ये हुआ इसका आंसर, समझ रहा है। And last guys sum of, अगर स्क्वायर आपने देख लिया, अब लास्ट देख लो cube of first n natural numbers. तो इसका सिंपल फॉर्मूला है n into n plus one upon two. अब आप बोलोगे सर ये तो सेम फॉर्मूला हमने अभी जस्ट देखा था, ये तो सेम फॉर्मूला अभी हमने देखा था sum of first n natural number के लिए n into n plus one upon two. तो होल्ड ऑन गाइज, अभी तक फॉर्मूला कंप्लीट नहीं हुआ है। N into n plus one upon two का होल स्क्वायर, यानी ये एंटायर जो आपने पहला फॉर्मूला याद रखा होगा ना n into n plus one upon two sum of first n natural number, बस उसी पूरे फॉर्मूला का स्क्वायर है, यानी न्यूमरेटर का भी डिनोमिनेटर का भी। तो ये बन गया sum of cube of first n natural number. यानी यहाँ पे आप अगेन शुरुआत तो वन से ही होगी, one cube two cube three cube से लेकर आगे जितना भी चाहिए वो एन ले लो। अगर तो, तोड़ के चाहिए तो शुरुआत तो फर्स्ट से ही करनी होगी, फिर उसमें से माइनस कर देना जो नहीं चाहिए, जो हमने यहाँ किया इस वाले क्वेश्चन में। ठीक है गाइस, तो बिना किसी देरी के करें स्टार्ट, है ना, कोई अभी हमें रुकने की ज़रूरत नहीं है। तो ये तो यार ऐसे क्वेश्चन है जो हम बेसिक से रेशो में देखा था हमने, तो ऐसे क्वेश्चन को हम ज़्यादा अभी टाइम नहीं देंगे हम, वो जो नए कंसेप्ट जो ट्रिक बताई है फ्रैक्शन वाली सीरीज वाली, वो क्वेश्चन थोड़ा ज़्यादा करेंगे, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन में आप ऑलरेडी रेशियो से चैंपियन हो गए हो, इससे भी बड़े बड़े वर्ड बेस्ड क्वेश्चन आपने किए हैं, तो ऐसे क्वेश्चन तो आप पेल ही दोगे। एक हाथ दो क्वेश्चन करते, फिर फ्रैक्शन पे आते, फिर सीरीज पे, फिर एंड। आज का सेशन न्यूमेरिकल है, ट्रिक्स वाला है, बट थ्योरेटिकल भी ज़्यादा है। लेकिन धीरे धीरे जैसे टॉपिक्स बढ़ेंगे इसमें ट्रिक्स ज़्यादा बढ़ेगी और इंटरेस्ट ज़्यादा बढ़ेगा, बिलीव मी, ठीक है। करें स्टार्ट? तो गाइज स्टार्ट करते हैं। इन अ क्लास, देखो in a school four fifth of the children are boys. यार ऐसे क्वेश्चन आपने परसेंटेज में भी किए थे कि सिक्सटी परसेंट बॉयज है तो बाय डिफॉल्ट फोर्टी परसेंट क्या हुई, गर्ल्स। उसी तरह जब फ्रैक्शन की बात होती है तो टोटल हम हमेशा वन लेकर चलते हैं, वन। जैसे परसेंट में टोटल हमेशा हंड्रेड लेकर चलते हैं तो उसमें से अगर साठ परसेंट बॉयज है तो बाय डिफॉल्ट हमने हंड्रेड में से सिक्सटी माइनस कर दिया, यानी बची हुई चालीस परसेंट गर्ल्स। उसी तरह अगर यहाँ पे फ्रैक्शन केस में हम हमेशा टोटल वन लेकर चलेंगे तो उसने बोल दिया four fifth of the children are boys, तो वन में से फोर फिफ्थ गया, कितना बचा, गर्ल्स, तो ये वन फिफ्थ, तो ये डेफिनेटली क्या हो जाएगा, गर्ल्स। अगर बॉयज क्वेश्चन आपको फोर फिफ्थ बोल रहा है, common sense I don't think इतना इसमें एलेबोरेट करने की जरूरत है, बस पहला क्वेश्चन इसलिए बता रहा हूँ। तो अगर फोर फिफ्थ बॉयज है गाइज और फ्रैक्शन की बात हो रही है तो टोटल हमेशा हम वहाँ हंड्रेड परसेंट लेते थे, यहाँ कितना लेंगे, वन। तो वन में से फोर फिफ्थ बॉयज है यानी बची हुई सारी गर्ल्स, तो वन में से फोर फिफ्थ गया, बचा कितना, वन फिफ्थ। तो वन फिफ्थ गर्ल है हमारे हिसाब से, बट क्वेश्चन बोल रहे हैं number of girls are two hundred, यानी मेरे हिसाब से गर्ल्स है वन फिफ्थ जो क्वेश्चन के हिसाब से टू हंड्रेड है, then find number of boys. तो नंबर ऑफ बॉयज तो फोर फिफ्थ है जो क्वेश्चन के हिसाब से कितना, गर्ल्स मेरे हिसाब से बची हुई वन फिफ्थ जो एक्चुअल में दो सौ है, तो बॉयज फोर फिफ्थ जो क्वेश्चन ने बोला वो एक्चुअल में कितना। क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो guys, one fifth of x is equal to two hundred into four fifth, cross multiply से अपॉन फाइव अपॉन फाइव कटा, x is equal to eight hundred. और ये क्वेश्चन के लिए ना पेन की जरूरत है ना पेंसिल पेपर, किसी की जरूरत नहीं है, मन में कर सकते हो आपकी फोर फिफ्थ अगर बॉयज है तो वन फिफ्थ गर्ल्स, लेकिन वन फिफ्थ अगर दो सौ है तो फोर फिफ्थ उसका फोर टाइम्स हुआ ना, वन फिफ्थ का फोर टाइम्स फोर फिफ्थ होता है तो दो सौ का फोर टाइम्स आठ सौ, आठ सौ मेंटली, लेकिन कब, जब आप उतना अपने आप को एक्सपर्ट कर लो प्रैक्टिस से। Now in a flag post one fifth is red, one third is green and the rest is white. तो डेफिनेटली गाइस वन फिफ्थ पूरे फ्लैग पोस्ट में तीन ही कलर है, रेड ग्रीन एंड व्हाइट। तो रेड बोल दिया आपको वन फिफ्थ, ग्रीन बोल दिया वन थर्ड, तो बचा हुआ क्या हुआ, व्हाइट। तो बचा कितना, तो पहले तो ये दोनों मिलाकर कितना हुआ चेक कर लो, तो दोनों मिलाकर one fifth plus one third हम कैसे करेंगे, क्रॉस एडिशन। तो क्रॉस एडिशन कैसे करते हैं, थ्री प्लस फाइव अपॉन दोनों डिनोमिनेटर का मल्टीप्लीकेशन फिफ्टीन, तो दोनों मिलाकर हुआ एट बाय फिफ्टीन।
है ना। मतलब पंद्रह में से आठ पार्ट तो किसके हुए, इन दोनों को मिलाकर, यानी बचा हुआ सब, अब एक ही कलर बचा है व्हाइट, तो बचा हुआ सब उसका सेवन बाई फिफ्टीन हुआ व्हाइट का। या फिर मैंने आपसे कहा है कि हमेशा फ्रैक्शन का टोटल कितना होता है वन, तो वन में से ये दोनों का टोटल यानी कि एट बाई फिफ्टीन गया, तो one minus eight by fifteen कर लो, सेवन बाई फिफ्टीन मिलेगा, है ना। तो सेवन बाई फिफ्टीन व्हाइट है, rest is white. If the white part is seven metre long, मतलब हमारे हिसाब से जो सेवन बाई फिफ्टीन है वो क्वेश्चन के हिसाब से सात मीटर है, तो लेंथ ऑफ फ्लैग पोस्ट, तो लेंथ ऑफ फ्लैग पोस्ट हम हमेशा क्या मानेंगे, टोटल हमेशा वन मानेंगे ना, तो वन ये कितना मीटर है, है ना, मीटर की कोई जरूरत नहीं है, तो सीधा cross multiplication seven by fifteen x is equal to seven into one seven, seven seven कटा, एक्स कितना मिला फिफ्टी, यहाँ कुछ नहीं मतलब वन है, सेवन सेवन कट गया ना, तो फिफ्टीन उधर जाके मल्टीप्लाई कर लेगा, फिफ्टीन मीटर, ऑप्शन डी। बिल्कुल पिछली क्वेश्चन की तरह था, सिर्फ यहाँ इस वाले क्वेश्चन में क्या हुआ था, इस वाले क्वेश्चन में सिर्फ बॉयज दे दिया था, बची हुई गर्ल्स। इस बार तीन कलर है फ्लैग पोस्ट पे, है ना, रेड ग्रीन एंड ऑरेंज। उसमें से रेड और ग्रीन का हमें प्रपोर्शन पता है, इतना इतना, जो मिला के एट बाई फिफ्टीन हुआ, यानी बचा हुआ पूरा व्हाइट सेवन बाई फिफ्टीन, जो हमारे हिसाब से सेवन मीटर है, तो सेवन बाई फिफ्टीन अगर सेवन मीटर है तो पूरा फ्लैग यानी वन फ्रैक्शन फॉर्म में is how much. Come on guys. Now a drum of water is three fifth full, एक ड्रम ऑफ वाटर है जो थ्री फिफ्थ फुल है। हमेशा टोटल कैपेसिटी कितनी होती है वन, उसमें से फुल कितना है थ्री फिफ्थ, यानी टू फिफ्थ अभी भी खाली है। एनीवेज आगे क्वेश्चन क्या बोल रहा है, when thirty eight litre are drawn from it, it is just one by eight full. Guys पहले थ्री फिफ्थ फुल था, जैसे इसमें से मैंने थर्टी एट लीटर पानी निकाल लिया, जैसे थर्टी एट लीटर पानी इसमें से निकाल लिया, वो अब सिर्फ वन एट फुल रहा, वो मतलब अभी सिर्फ कितना रहा वन एट, यहाँ तक बस वन बाय एट इतना फिल रहा। मतलब मुझे बताओ थ्री फिफ्थ में से इतना पार्ट निकाल लिया, इतना पार्ट, तो वो वन एट रहा, बराबर। अब थ्री फिफ्थ में से अगर मैं वन एट हटाऊं मुझे ये पार्ट मिल जाएगा, और ये पार्ट मतलब ही क्वेश्चन के हिसाब से कितना है थर्टी एट लीटर। बस क्वेश्चन की लैंग्वेज समझनी थी। टोटल ड्रम कुछ भी हो, क्वेश्चन ने पहले बोला है कि वो कितना फील है, सिर्फ भरा हुआ है थ्री फिफ्थ, तो थ्री फिफ्थ भरा हुआ है, उसमें से भी जैसे मैंने थर्टी एट लीटर निकाला अब वो वन बाय एट ही भरा हुआ है। इसका मतलब मुझे बताओ गाइस, थर्टी एट लीटर को भूल जाओ फिलहाल। क्या मैं इस क्वेश्चन को ऐसा पकड़ूं कि पहले थ्री फिफ्थ फुल था, अब मैंने कुछ पानी निकाला, अब वो वन, वन बाय एट ही है फुल। पहले थ्री फिफ्थ था, अब वन बाय एट है कुछ पानी निकालने के बाद। तो पहले थ्री फिफ्थ था, अब वन बाय एट है, मतलब मैंने कितना पानी निकाला होगा, सब्ट्रैक्शन कर लो, सिंपल है। चलो ये फ्रैक्शन की दुनिया छोड़ो। पहले ड्रम में अगर मैं आपको बोलूं पचास लीटर पानी था, पचास, मैंने कुछ पानी निकाला, अब बीस लीटर ही बचा, तो क्या आप बता सकते हो कितना निकाला, थर्टी लीटर। आई रिपीट, मान लो पहले पचास था, जैसे एग्जांपल से ये क्वेश्चन इजी कर रहा हूं, मैंने कुछ पानी निकाला, अब बीस ही बचा, यार तो पहले पचास था, अब बीस ही बचा, मतलब मैंने कितना निकाला होगा? थर्टी। पहले सत्तर लीटर था, मैंने कुछ पानी निकाला, अब दस ही बचा, तो पहले सत्तर था अब दस ही बचा, मतलब कितना निकाला होगा? सिक्सटी। उसी तरह क्वेश्चन बोल रहा है पहले थ्री फिफ्थ था, कुछ पानी निकाला, अब वन बाय एट ही बचा, तो थ्री फिफ्थ था, अब वन बाय एट ही बचा, यानी कितना निकाला? दोनों का डिफरेंस। तो डिफरेंस भी कैसे लेते हैं? Eight into three twenty four, minus इसलिए minus one into five five upon denominator का मल्टीप्लीकेशन फोर्टी, यानी नाइनटीन बाय फोर्टी बराबर three fifth one eighth nineteen by forty इतना पानी मैंने निकाला। बट नाइनटीन बाय फोर्टी तो गाइज मेरे हिसाब से ना, as per my fraction concept nineteen by forty मैंने निकाला, पहले थ्री फिफ्थ था अब इतना ही बचा, मतलब मैंने कितना निकाला? नाइनटीन बाय फोर्टी, बट जो क्वेश्चन के हिसाब से कितना है? थर्टी एट, तो नाइनटीन बाय फोर्टी मेरे हिसाब से, बट क्वेश्चन बोल रहा है मैंने थर्टी एट निकाला। ये डिफरेंस मेरे को बोल रहा है मैंने नाइनटीन बाय फोर्टी निकाला, लेकिन क्वेश्चन बोल रहा है मैंने थर्टी एट निकाला, तो total capacity of the drum, again total capacity हमेशा क्या काउंट होगी फ्रैक्शन फॉर्म में वन, तो नाइनटीन बाय फोर्टी जो मैंने निकाला एक्चुअल में थर्टी एट लीटर के बराबर है, तो वन इज हाउ मच, बस क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर लो, आंसर आ गया। तो नाइनटीन ने इधर डिवाइड कर दिया, टू आ गया, तो एक्स कितना मिला? Forty into two, eighty litre. Eighty litre किधर है? ऑप्शन ए, ऑप्शन ए चमका गाइस। तो सिंपल फ्रैक्शन कंसेप्ट। हाँ अब आ गए क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन कैसे करना मैंने क्लियर बताया आपको। आपको जाना है डिफरेंस पहले, तो डिफरेंस देखो, डिफरेंस मुझे देख के क्लियर हो रहा है कि ऊपर और नीचे का डिफरेंस सेम है। ऊपर कितने का डिफरेंस आ रहा है? ऊपर डिफरेंस आ रहा है फोर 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 से बढ़ते हुए, और यहाँ पे आठ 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 से बढ़ते हुए। तो गाइज मुझे बताओ क्या न्यूमरेटर का difference is less than denominator का डिफरेंस? यस, न्यूमरेटर के डिफरेंस को हम ए बोलते हैं, डिनोमिनेटर के बी बोलते हैं, याद करो बी का कंसेप्ट। और अगर ऐसा होता है, यस वाकई में four is less than eight, अगर ऐसा होता है, ये तो सेकंड केस है ना, जब न्यूमरेटर का बड़ा या इक्वल होता है हम सीधा बोलते हैं ये लास्ट वाला बड़ा है। लेकिन अगर उल्टा हुआ है, न्यूमरेटर का छोटा देन डिनोमिनेटर का डिफरेंस, तो आपको क्या करना होगा कि ये जो भी ए बाई बी का रेशियो यानी फोर बाय एट, ये फर्स्ट फ्रैक्शन से बड़ा या छोटा देखना होगा। तो यार ये तो देख के क्लियर हो रहा है, न्यूमरेटर सेम है तो वो फ्रैक्शन बड़ा होगा जिसका डिनोमिनेटर छोटा है। ये भी कॉमन सेंस है, अगर न्यूमरेटर सेम है तो वो फ्रैक्शन बड़ा होता है जिसका डिनोमिनेटर छोटा है। जैसे अगर डिनोमिनेटर सेम होता तो वो फ्रैक्शन बड़ा होता है जिसका न्यूमरेटर बड़ा है, है ना। तो न्यूमरेटर अगर डिनोमिनेटर सेम है तो न्यूमरेटर बड़ा वाला बड़ा फ्रैक्शन होता है, लेकिन अगर न्यूमरेटर सेम है तो डिनोमिनेटर छोटा वाला बड़ा फ्रैक्शन होता है, जिसका डिनोमिनेटर छोटा वो बड़ा। ये स्कूल की बात है, ठीक है। तो गाइज ए बाई बी का रेशियो फोर बाई एट और first fraction four by seven, यानी कौन बड़ा? फर्स्ट फ्रैक्शन इस बार बड़ा है। और जब फर्स्ट फ्रैक्शन बड़ा होता है ध्यान ए बाई बी का रेशियो, तो ग्रेटेस्ट कौन होता है? हमेशा first fraction, four by seven. Calculator निकालना, चेक कर लेना, फोर बाई सेवन बड़ा रहेगा इन सब में।
फालतू डिवाइड करके टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं, बस ट्रिक को फॉलो करो। ऊपर का डिफरेंस नीचे का डिफरेंस, अगर ऊपर का डिफरेंस छोटा है देन नीचे, तो फिर आपको देखना होगा कि ए बाई बी का रेशो ये फर्स्ट फ्रैक्शन से बड़ा या छोटा। तो इस बार ए बाई बी का ratio four by eight first fraction से छोटा है, और अगर ये फर्स्ट फ्रैक्शन से छोटा है तो first fraction greatest, last lowest. अगर उल्टा होता, मान लो ये ए बाई बी का रेशो बड़ा होता देन फर्स्ट फ्रैक्शन, तो हम क्या बोलते हैं, last fraction greatest and first lowest. लेकिन इस बार क्या हुआ है, ए बाई बी का ratio is less than first fraction, तो फर्स्ट इज बड़ा। चेक कर लेना, ठीक है ना। यहाँ देख लो, यहाँ पर भी दो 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 से बढ़ रहा है, यहाँ पे तीन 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 से बढ़ रहा है, यानी again A is less than B, है ना, A is less than B. तो जब भी ए लेस देन बी होता है तो हमें क्या करना होता है, ए बाई बी का रेशो ये फर्स्ट फ्रैक्शन से बड़ा या छोटा देखना होता है। तो इस बार ए बाई बी का रेशो बड़ा है, two by three is greater than first fraction one by five. और ऐसा केस में फिर ग्रेटेस्ट कौन होता है, लास्ट वाला फ्रैक्शन। ए बाई बी का रेशो अगर छोटा है फर्स्ट फ्रैक्शन से तो पहला फ्रैक्शन सबसे ग्रेटेस्ट, ए बाई बी का रेशो बड़ा है अगर फर्स्ट फ्रैक्शन से तो लास्ट वाला फ्रैक्शन सबसे ग्रेटेस्ट, बट उसको प्रॉपरली अरेंज करने के बाद। तो इस बार तो क्वेश्चन ने प्रॉपरली अरेंज करके ही दिया है, तो फर्स्ट और लास्ट आपके लिए बहुत ईजी था। Come on guys, which fraction is the least, सबसे छोटा पूछा है। अगेन देख लो, ये वन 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 से बढ़ रहा है और ये नाइन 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 से, ओ हो हो, यानी कि क्या हो रहा है इस बार लीस्ट पूछा है ना, यानी कि A again less than B, one is less than nine, तो फिर आपको देखना होगा वन बाई नाइन का रेशो ये one by first fraction one by eight से क्या है, छोटा है। और अगर वन बाई नाइन का रेशो यानी ए बाई बी का रेशो फर्स्ट फ्रैक्शन से छोटा है तो ग्रेटेस्ट कौन होता है, फर्स्ट, बट पूछा क्या है लीस्ट, तो लीस्ट कौन होता है गाइस, लास्ट वाला। इस बार ग्रेटेस्ट नहीं पूछा, ए बाई बी का रेशो फर्स्ट फ्रैक्शन से छोटा है तो ग्रेटेस्ट फर्स्ट, बट लीस्ट पूछा है तो लीस्ट होता है लास्ट। चेक कर लेना, ठीक है। अगेन ये चार चार चार, ओए होए होए, दो दो दो, ये तो मतलब एक नंबर काम हो गया। ए इस बार ग्रेटर देन बी आया, फोर is greater than to. और अगर ऐसा होता है ए अगर बी से बड़ा या इक्वल भी होता, इक्वल भी, तो हमेशा लास्ट फ्रैक्शन सबसे बड़ा होता है। बट पूछा क्या है लीस्ट, तो लीस्ट हमेशा क्या होगा, फर्स्ट फ्रैक्शन। बड़ा लास्ट होता है ग्रेटेस्ट, जब भी A is greater than B, है ना, बट छोटा पूछा है तो फर्स्ट वाला। Come on guys, now find the value of, again देखो ऐसे क्वेश्चन। अब मुझे बताओ ये सारे नंबर क्या दिख रहे हैं, सिक्सटी एट, सेवेंटी से लेकर वन एटी तक, ये सारे नंबर क्या दिख रहे हैं आपको, इवन, यानी क्या हुआ, sum of even natural number. लेकिन फर्स्ट one eighty even natural number तक नहीं बोला है ना उसने, आपको उसने क्या बोल दिया, find the value of this sixty eight plus seventy, टुकड़ों में मतलब तोड़ कर दिया है, फिर इसको तोड़कर। लेकिन मैंने क्या कहा, आपको जो भी निकालना है वो कहाँ से निकालना होगा, स्टार्टिंग से, फ्रॉम फर्स्ट। जो भी फॉर्मूला हमने देखा है वो from first n natural number, from first n even natural number, from first n odd natural number, उसके लिए होता है। तो गाइस अब मुझे आपको बताना है कि पहले तो हमें वन एटी तक natural number कितने आते हैं, कॉमन सेंस, वन एटी तक natural number कितने आएंगे, नाइन्टी।
even number, हाँ, इवन natural number है। वन से लेकर वन एटी होता तो वन एटी, लेकिन वन से नहीं है ना, ये सारे नंबर इवन है तो हमें सिर्फ इवन देखना है। तो दो चार छः ऐसे वन एटी तक कितने हमें एन देखना है ना, तो एन आते हैं नाइन्टी। तो पहले तो देख लो ये कितना आता है, टोटल कितना आएगा, n into n plus one, यानी ninety into ninety plus one ninety one, तो एट वन नाइन जीरो। बट ये आंसर नहीं है। अब इसमें से हमें क्या माइनस करना है, इसमें से हमें ये पार्ट माइनस कर देना है, यानी दो से लेकर सिक्सटी सिक्स तक, दो से लेकर सिक्सटी सिक्स तक माइनस कर दो, तो दो से लेकर सिक्सटी सिक्स एन कितना हुआ, थर्टी थ्री, एन हो गया thirty three, common sense, common sense ना कि दो चार छः यानी सिक्सटी सिक्स तक है, तो इसका सिंपली इवन नंबर इसमें थर्टी थ्री आएंगे। तो यहाँ पे अगेन कितना हुआ, thirty three n into n plus one thirty four, upon नहीं आएगा यहाँ पे क्योंकि सिर्फ इवन है, है ना, तो सिर्फ इवन में अपॉन नहीं आता। तो गाइस देख लो ये कितना हुआ, इनका मल्टीप्लीकेशन कर देना, सो thirty three four jar thirty three ninety nine and thirteen, तो वन वन टू टू इसमें से माइनस कर दो गाइस। जैसे आप वन वन टू टू इसमें से माइनस कर दोगे आपको आंसर मिल जाएगा, कितना मिल जाएगा, सिक्स नाइन, कुछ तो यहाँ पे कैलकुलेशन, अच्छा यहाँ जीरो आएगा, यहाँ सेवन आएगा, seven zero six eight, seven zero six eight is the answer. Eight one nine zero upon one one two two, ये एट, ये नाइन माइनस वन कैरियर आकर थ्री के माइनस कर दो six, one minus one zero, eight minus one seven, seven zero six eight is the answer. तो कैसे निकाला समझ में आया guys? Natural n natural number के समेशन का formula n into n plus one, लेकिन यहाँ पे सिक्सटी एट से लेकर वन एटी डायरेक्ट नहीं निकाल सकते, निकाल सकते हैं लेकिन वो एपी का फॉर्मूला, उसके हम बाद में बात करेंगे। तो पहले तो हमने क्या कर दिया, सिंपली टू, यानी सबसे फर्स्ट जो है टू इवन natural number, वहां से लेकर वन एटी तक नाइन्टी नंबर होते हैं, वो समेशन ही आया। फिर उसमें हमें टू से लेकर सिक्सटी सिक्स इवन natural number जो कि थर्टी थ्री होते हैं वो नहीं चाहिए था, उसका समेशन निकाला, माइनस किया, आंसर आ गया। Come on guys, again find the sum of natural number from twenty one to hundred, I guess ये आप कर लोगे, है ना। तो वन से लेकर हंड्रेड तक निकालना, एन इंटू, अब natural number बोला यहाँ पे, इवन और कुछ भी नहीं है, तो इसका फॉर्मूला क्या आ जाएगा, n into n plus one upon two, और उसमें से वन टू ट्वेंटी माइनस कर देना, वन टू ट्वेंटी जो भी आएगा सेम फॉर्मूला से माइनस कर देना। कम ऑन गाइस, ठीक है। अगेन ये क्या है, sum of square of n natural number, तो sum of square of n natural number, यहाँ एन कितना है, एक दो तीन दस तक है, तो सिंपली, और उसका फॉर्मूला क्या होता है, n n plus one two n plus one upon six. तो गाइस कर लो ये, ठीक है। तो एन, एन कितना, ten, ten plus one eleven, now ten into two twenty plus one twenty one upon six, तो three two jar three seven jar two five jar, तो कितना हो गया guys, five into eleven फिफ्टी फाइव इंटू सेवन है ना, इंटू सेवन, तो सेवन फाइव थर्टी फाइव, थर्टी एट, थ्री एटी फाइव। लेकिन थ्री एटी फाइव तो सिर्फ इतना सा आया है, आपको उसमें से माइनस करना है ये वाला, यानी ये sum up to ten natural number है फ्रॉम फर्स्ट टू टेन। यार ये तो मेरे को बाय हार्ट है, फिफ्टी फाइव होता है, चाहे तो आप अपने फॉर्मूला से जा भी सकते हो। एन, एन कितना है ten, ten plus one eleven upon two, देख लो फिफ्टी फाइव हुआ, तो ये इसमें से माइनस कर दो। जैसे आप इसमें से फिफ्टी फाइव माइनस कर दोगे आपको मिल जाएगा थ्री थर्टी, थ्री थर्टी हलवा गाइज, एकदम इजी पीजी, ठीक है। नाउ फाइंड द वैल्यू. अब ये क्या हुआ ऑड, अगेन गाइज सेम उसी तरह करना है, पहले वन से लेकर फिफ्टी वन तक करना, उसमें से वन से थर्टीन माइनस कर देना। फॉर्मूला आपको पता है ऑड का एन स्क्वायर, ठीक है, और ये क्यूब वाला, और ये तो मैंने लिखा ही है यहाँ पे होमवर्क क्वेश्चन। अगेन लेकिन एट से लेकर फिफ्टीन है, तो आप तो पहले अगेन फॉर्मूला आपका जो है एन है ना, into N plus one, cube वाला पूछा है अपॉन टू, इसका होल स्क्वायर, ये फॉर्मूला होता है क्यूब का। तो पहले एन को फिफ्टीन लो, वन से फिफ्टीन निकाल लेना, ठीक है, और बाद में फिर एन को सेवन लेना। हमें वन टू सेवन नहीं चाहिए ना, वन क्यूब टू क्यूब ऐसा हमें सेवन क्यूब तक नहीं चाहिए, तो ये माइनस कर देना। तो एन फिफ्टीन लेके ये निकालो, फिर एन सेवन लेके ये निकालो और दोनों को माइनस कर दो, तब जाके आपको बराबर आठ से लेकर फिफ्टीन मिल जाएगा। तो बल्ले बल्ले गाइज, आज के सेशन में इतना ही। आज हमने देखा सबसे इंपॉर्टेंट types of numbers क्या होते हैं, है ना। ये सारी चीजें, ये नेचुरल, होल, प्राइम, को प्राइम सब आगे बहुत काम आएगा, इसलिए थोड़ा थ्योरेटिकल पार्ट ज़्यादा था, लेकिन मजा आएगा आगे, ठीक है। फिर हमने देखा फ्रैक्शन कंसेप्ट, बड़ा छोटा कैसी ट्रिक्स होती है, Special Series और उनसे रिलेटेड क्वेश्चन। सेकंड सेशन में अब हम डिविजिबिलिटी रूल्स, प्लेस वैल्यूज, वो और उनकी क्वेश्चंस देखेंगे। एंड फिर third session onward trick based theorem start होंगे, unit digit, sum and number of factors, remainder, trailing zeros, मजा आएगा। ठीक है गाइस, तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye bye, good day, take care, enjoy.